तो भाई हम है इस टाइम गौलियर में और गौलियर में यहाँ पे एक रोटी बहुत ज़्यादा फेमस है बहुत ज़्यादा मशूर है और बहुती बड़े पैमाने पे यहाँ पे बनाई जाती है आप देखेंगे सबसे पहले लकडियां ही लकडियां जल रही हैं और यह इतना बड़ा कर दिया जाता है यह देखिये बाई घजब बहुत घॉमारे दिल्री में जो रुमालियां रोटी मिलती रुमाली रोटी वो इतनी बड़ी नहीं होती लेकिन यह आप इतनी बड़ी हुऊ हथ से भनादेते हो रेखो क्या पात तो कौंसा आटे की होती है तंदूरी आटे की मैदा की नहीं है तो भाई है क्या बात है अजीबार देखो व्हाई क्या कलाकारी देखो आप इन التي यह तंदूरी आटा लगा रखा आपने तो आटे में कुछ और भी डाला जाता है क्या क्या डाला जाता है वैसे रिफाइंड अच्छा रिफाइंड बश बेसं बगरा भी डालते हो तो यह देखो भाई यह बनाते हैं इस तरीके से रोटी यह देखो गजब आपने आज से पहले ऐसी रोटी बनते हो यह शायद ही कहीं देखी हो तो कितने सालों से बना रहे हो आप 10-12 साल क्या बात है और डेली सुभा सुभा रोज का कामी यह हमारा रोज का तो क्या किस हिसाब से बेचते हो फिर यह अच्छा एक रोटी 10 रुपे के हिसाब से भी बेच देते हो और कोई रेस्टरेंट वाले को अगर ओडर देना हो तो 25 रुपे किलो आटे से मजदूरी से भी बना देते हो अच्छा यह देखो भाई यह है कटी हुई लोईयां पहले से इनोंने रख रखी हैं और वह आटा भी लगा हुआ है है और यहां पर आप देखेंगे यह देखो वाई इतनी बड़ी-बड़ी रोटीयां बनाते जा रहे हैं यह देखें भाई क्या बात है गजब कलाकारी अलग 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 आ रहे हैं अच्छा यह बीच में से फोड देते हो फूले ना अच्छा कितनी बड़ी रोटी है और इसको पलट दिया इनोंने दौनों साइट से सेखते हो यह देखो यह है असली रोटी इतनी बड़ी रोटी आपने कहीं नहीं देखी होगी तो भाई 10 कि इतनी सारी रोटी यह तैयार हो चुकी है और 25 रुपए किलो लेवर से भी बना देते हो तो सुबह से लेकि कितने ब़ज तक बनाते हो रात के दस बहें तक अर्वाइब और बंती जाती है और बिकती जाती है तो लोग एकटी ले जाते होंगे रेस्ट्रेंट वाले लेत के वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेर जरूर करते हैं इस वीडियो को ताकि सब तक कहुंचे और सब तक यह लोग देख पाएं गौलेर की फेमस कौनसी माडा मावा मांडा मांडा रोटी